नमस्कार। इतना स्पष्ट होता जा रहा है कि चार साल जो बीते हैं मौजूदा सरकार के, वो व्यर्थ गए हैं, उनको गंवा दिया है। इतना बढ़िया मौका मिला था, स्पष्ट बहुमत था, उन्नीस या इक्कीस राज्यों में सरकारें हैं, उसके अलावा जहाँ जहाँ अपने लोग चाहिए अपने लोग हैं। बावजूद इसके सारा मौका गंवा दिया गया है। जो फैसले लिए भी गए हैं वो भी उल्टे पड़े हैं। ये समय है, आखिरी साल है सरकार का, हिसाब लेने का समय है ये। हम प्रधान सेवक मोदी के जो फैसले हैं उनकी परख करते आए हैं, इसलिए नहीं कि हमें उनसे कोई दुश्मनी है या हमें उनसे कोई नफ़रत है, लेकिन जिस तरह एक इनकम टैक्स इंस्पेक्टर किसी को भी बुला के पूछ सकता है कि भाई तुमने ये दस हज़ार रुपये कहाँ से कमाए या एक लाख रुपए कहाँ से कमाए, उसी तरह एक नागरिक की हैसियत से पूछना हमारा हक है। ना सिर्फ हक है बल्कि फ़र्ज़ भी है कि हम सरकारों से पूछें कि हमारे टैक्स के पैसे का आपने क्या इस्तेमाल किया। चार साल पहले चौबीस अप्रैल 2014 को प्रधान सेवक मोदी तब प्रधान सेवक नहीं बने थे, कैंपेन कर रहे थे, तब उन्होंने कहा था कि माँ Ganga एक ऐसे पुत्र की प्रतीक्षा में है जो आकर उसकी सफाई करेगा। बहरहाल Ganga की सफाई तो हुई नहीं, जितने पैसे एलोकेट हुए उसका मैं आपको हिसाब किताब बता दूं। मार्च 2018 तक छब्बीस हज़ार छः सौ एक करोड़ रुपए सैंक्शन हो चुके थे एक सौ तिरानवे प्रोजेक्ट के लिए। अभी तक सिर्फ चार हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। आ, एक रिपोर्ट है infrastructure leasing and finance service private company, उसको कॉन्ट्रैक्ट दिया गया था और उनका ये कहना है कि बहुत सारे घाटों की सफाई हुई है। कुल मिलाकर जो चौरासी घाट हैं उन्होंने काफ़ी साफ़ सफाई देखी है। लेकिन प्रोफेसर पी के मिश्रा जो प्रोफेसर हैं केमिकल इंजीनियरिंग के आई I T B H U में, उनका कहना है there have been no deep changes, only cosmetic ones. कोई बुनियादी बड़ी सफाई नहीं हुई है Ganga की, सिर्फ दिखावे के लिए सफाई हुई है, छोटी मोटी सफाई हुई है। घाटों को साफ रखना, इसका मतलब ये नहीं है कि Ganga की सफाई हो गई है। Ganga की जो मुख्य समस्याएं हैं वो ये रही हैं। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने उत्तर प्रदेश सरकार को डांटा भी है और उसका उसकी आलोचना भी की है 2016 में कि जो मृत शरीर होते हैं उनको Ganga में फेंकना, एक कारण तो ये है। दूसरा, जो लोकल्स हैं, जो वहाँ के रहने वाले हैं, उनका कहना है कि ये हिंदुओं में ख़ासकर एक परंपरा रही है कि ऐसी लड़कियां जिनकी शादी ना हुई हो और ऐसे छोटे बच्चे जिनकी मौत हो गई हो, उनकी बॉडीज़ को जलाया नहीं जाता, उनके शरीर को जलाया नहीं जाता, बल्कि Ganga में Ganga में फेंक दिया जाता है। अस्पताल भी ऐसे पेशेंट्स की बॉडी Ganga में फेंकते हैं जिनको कोई रिश्तेदार क्लेम करने नहीं आता।
इसके जवाब में बेशक यूपी पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के अनिल कुमार सिंह हैं, जो Varanasi के इंचार्ज में वो कहते हैं, इंचार्ज हैं, वो कहते हैं कि no dead bodies are disposed in Ganga, even the remains from the cremation ghats are carried away. कोई भी जो मृतक शरीर होते हैं उनको Ganga में नहीं फेंका जाता, बल्कि घाट पर भी जो होता है, जो बाद में अस्थियां होती हैं, उनको भी हटा दिया जाता है, लेकिन लोकल लोग इससे सहमत नहीं हैं। Varanasi करीब 321.5 मिलियन लीटर रोज जाता है उसमें, वहाँ से निकलता है Varanasi से। जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हैं वो सिर्फ 101.8 मिलियन लीटर जो हैं पर डे उसको ट्रीट करते हैं, बाकी सारा Ganga में सीधा जाता है दो नदियों के ज़रिए, वरुणा और अस्सी। वरुणा और अस्सी को मिलाकर नाम पड़ा Varanasi, जिसे बोलचाल की ज़ुबान में बनारस कहा जाता है, काशी भी कहा जाता है, वो पुराना नाम है इसका। बहुत सारे जो सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट हैं जो राजीव गांधी के समय पर चलाए गए थे, उनकी समस्या ये है कि उनकी टेक्नोलॉजी पुरानी हो चुकी है, उनका जो स्टाफ है उसके पास प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है और उसके अलावा बिजली लगातार नहीं आती है, जो सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ने भी कहा है, लेकिन पूर्वांचल विद्युत वितरण निगम जो लोकल सप्लायर है वो इससे इनकार करता है। Varanasi का एक ही सीवरेज सिस्टम है जो 1917 में अंग्रेज़ों ने लगाया था। इसके 100 साल पाइप, जो इसके पाइप्स हैं, 100 साल से ज़्यादा पुराने हो चुके हैं। अब 2018 चल रहा है, 1917 में लगा था। कहने का मतलब ये है, इस रिपोर्ट में जो बताया जा रहा है कि जो शौच होती है, मानव की शौच, पशुओं की शौच, हो सकता है Varanasi के जल में वो भी हो। इनका कहना है hundred year old pipes have deteriorated, सौ साल पुराने पाइप गल चुके हैं, सड़ चुके हैं और बरसात के मौसम में जो बरसात का पानी होता है और गंदे नालों का पानी होता है वो मिल जाते हैं और इन पाइपलाइंस के ज़रिए घरों तक पहुंचते भी हैं। एक जापान इंटरनेशनल कोऑपरेशन एजेंसी है और Jawaharlal Nehru national urban renewal mission है, इनकी मदद से नए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट खड़े किए जा रहे हैं बेशक, लेकिन उसमें भी समस्या ये आ रही है कि जो नीचे का जी ढलान है उसका इस्तेमाल नहीं किया गया है डिज़ाइन में। ये डिटेल्स हैं। बहरहाल मैं सिर्फ इतना आपको बता रहा हूँ कि जो पैसा दिया गया था Ganga की सफाई के लिए, उसका इस्तेमाल नहीं हुआ है। चार साल होने को आए हैं, चार हज़ार दो सौ चौवन करोड़ रुपए खर्च हुए हैं और सिर्फ दो हज़ार आठ सौ चौदह करोड़ सीवेज इंफ्रास्ट्रक्चर पर खर्च हुए हैं। और 24 से लेकर पैंसठ पैंसठ में से 24 ऐसे एंट्री लेवल प्रोजेक्ट हैं, पैंसठ में से, जो उनका काम है कि घाटों को साफ़ सुथरा रखना और रिवर फ्रंट की सफाई रखना और रिवर सरफेस जो स्तर पर जो जल की जो सतह है उसको साफ़ रखना, यानी ऊपर ऊपर से जो पानी की बोतलें लोग फेंकते हैं, पूजा सामग्री फेंकते हैं, फूलों के हार वगैरह फेंकते हैं, उसको साफ़ रखना। लेकिन जो समस्या है Ganga की असली, उस पर काम नहीं हो रहा है। Ganga की जो असली समस्या है वो आपको मैं बताऊं, ग्यारह राज्यों से बारह हज़ार मिलियन लीटर्स रोज सीवेज Ganga में जाती है। सीवेज ट्रीटमेंट की जो कैपेसिटी इस वक्त है वो सिर्फ चार हज़ार मिलियन लीटर्स डेली है और जिसमें से सिर्फ एक हज़ार मिलियन लीटर्स डेली काम कर रही है, फंक्शनल है। मैं आपको और क्या-क्या बताऊं कि जहां पर समस्या है असली, वहां पर चोट नहीं की जा रही है, चाहे वो टैनरीज हों कानपुर की, चाहे वो और शहर हों, इंडस्ट्रियल वेस्ट हो, वो नहीं किया जा रहा है। क्लीन गंगा मिशन राजीव गांधी के ज़माने में ज़ोर शोर से शुरू हुआ था। फिर मोदी साहब ने तो खैर अपनी वो अभिनय की जो उनकी क्षमता है वो दिखा दी कि माँ गंगे ने मुझे बुलाया है और माँ Ganga को ऐसे पुत्र की तलाश है। Varanasi उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है, वहीं से चुनाव जीते हैं। वैसे बाय द वे दुनिया की जो बीस सबसे प्रदूषित शहर हैं उनमें से चौदह भारत में हैं, वो भी उत्तर भारत में हैं और Varanasi उनमें से एक है। प्रधानमंत्री ने कहा था, प्रधान सेवक ने कहा था, Varanasi को क्योटो बना देंगे, जापान का क्योटो। क्योटो मत बनाइए, जो आपने कहा है उसको ही पूरा करके दिखाइए। चार साल आपके पूरे हुए, एक साल बच गया है। एक साल में आप क्या कर लेंगे मैं नहीं जानता, कोई नहीं जानता कितना परिवर्तन ला पाएंगे। हाँ, उमा भारती ने जो कहा था कि यदि हम Ganga का पानी निर्मल ना बना पाए तो मैं प्राणदान दे दूंगी और राजनीति से संन्यास ले लूंगी, उससे पहले कहा था, और प्राणदान दे दूंगी। हमें उम्मीद है कि हम उमा भारती को इतनी जल्दी खोएंगे नहीं, चुनाव से पहले Ganga का पानी स्वच्छ और निर्मल हो जाएगा। एक पत्रकार हैं और लेखक हैं, नाम है राहुल पंडिता। इन्होंने कश्मीरी पंडितों पर भी किताब लिखी है और उसके अलावा माओवादियों पर भी किताब लिखी है। इन्होंने बहुत साल पहले, करीब तीन साल पहले एक पोस्ट लिखी थी। आज मैंने उनकी आज्ञा ली है, परमिशन ली है, उनसे कहा है कि आपकी पोस्ट मैं पढ़ना चाहता हूँ, ज़रा सुनिए। राहुल पंडिता कहते हैं, मैं पंद्रह साल का था जब मुरली मनोहर जोशी, साक्षी महाराज और कुछ गंजेड़ी, गंजेड़ी जो गांजा पीते हो, गंजेड़ी साधुओं की टोली लेकर जम्मू पहुंचे।
मुरली मनोहर जोशी, साक्षी महाराज और कुछ और साधुओं की टोली लेकर जम्मू पहुंचे। क्या करने आए हो जी? बोले श्रीनगर में लाल चौक पर तिरंगा फहराने आए हैं जी। वैसे तिरंगा जब से आज़ादी मिली है तब से ही फहराया जा रहा है, वहाँ पर फौज करती आई है। बहरहाल तिरंगा फहराने आए हैं जी, चलिए अच्छा है। खिलौना त्रिशूल लिए साधुओं की खूब आवभगत हुई, छोटे छोटे त्रिशूल लिए, बिस्कुट और दूध बांटा गया। तब पहली बार नारा सुना, जहां हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। पहली बार नारा सुना। हमने जोशी जी के साथ आए कई लोगों से पूछा, साहब ये मुखर्जी कौन हुए? कोई नहीं बता पाया। सोचा जोशी जी से पूछे, लेकिन तब तक वो जम्मू से ही कार्यक्रम के संचालक नरेंद्र भाई मोदी के साथ विमान में बैठकर श्रीनगर के लिए निकल चुके थे, जहां उन्होंने सेना के जवानों को ढाल बनाकर तिरंगा फहराया। फिर दूसरा नारा लगा, दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। ये नारा अमूमन दिल्ली के दुकानदारों की तरफ से ज़्यादा आया था, जो दुकान में ही बैठे रहते हैं और चीरना फाड़ना मालूम नहीं उनको कोई अनुभव है इसका या नहीं। दूध मांगोगे तो खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे तो चीर देंगे। इसी नारे के सहारे कश्मीरी पंडितों की त्रासदी पर, ट्रेजेडी पर पांव जमाते हुए भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन बैठी। एक तरफ मुखर्जी का कश्मीर, दूसरी तरफ रामलला की अयोध्या। मुखर्जी का रहा होगा, लेकिन रह, रहते तो कश्मीर में पंडित थे। उन्हें संघ ने, आरएसएस की बात कर रहे हैं राहुल, उन्हें संघ ने जम्मू तक में ठौर नहीं जमाने दी। बोले यहां लोगों को चिंता है कि आप यहां के साधनों पर कब्जा कर लेंगे। तो साहब जलवतनी जिलावतनी आदेश निकाला, हमारा जाम बना, उसके दौर पर दौर चले, हम एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहे। जोशी जी चले गए, आडवाणी जी आए, उन्होंने खूब हाथ मले। उसके बाद कविवर अटल आए, उसके बाद कविवर अटल आए, वो भी काल के कपाल पर लिख लिख के मिटाते रहे। इसी बीच हम अपनी शिक्षा करते रहे, विद्याम देही को, विद्याम देही सरस्वती को अपना लक्ष्य मानकर चलते रहे। 20 साल बाद मोदी जी फिर प्रकट हुए। जैसे ही उन्होंने कहा मित्रों, तो पंडितों को लगा कि मोदी जी उन्हें संबोधित कर रहे हैं। खैर चुनाव हुए और प्रधानमंत्री बने। पर जिन लोगों को तमाम उम्र आस्तीन का सांप करार दिया था, उनके गले लगकर उनका मुंह नागपुर की आरएसएस की संतरा बर्फी से मीठा किया। पुराने अवशेषों से चंद लोगों को खड़ा किया जा रहा है, वो पंडितों के स्वयंभू नेता बनने की फिराक में है। पिछले 25 साल के विरोध को दरकिनार करने की साजिश है। हमें आपके हाथ का खिलौना बनने से इनकार है। राहुल कह रहे हैं हमें यानी कश्मीरी पंडितों को आपके हाथ का खिलौना बनने से इनकार है। हमारे नाम पर हिंदू वोट कंसोलिडेट करना बंद करो, हम अपनी लड़ाई खुद लड़ेंगे। जहां हुई बलिदान गिरिजा तिक्कू, वो कश्मीर हमारा है। गिरजा टिक्कू स्कूल में टीचर थी, वैली छोड़कर, घाटी छोड़कर जम्मू आ गई थी। उनसे कहा गया घाटी में सब शांति, आप जाकर तनख्वाह ले सकती हैं। बांदीपुरा गई, वहाँ से उनकी लाश आई, दो टुकड़ों में कटी हुई। तो उनका कहना है जहाँ हुए बलिदान मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है, ये नारा हमारा नहीं है। जहाँ हुई बलिदान गिरजा टिक्कू वो कश्मीर हमारा है। वैसे राहुल पंडिता ने ये जो पोस्ट लिखी थी ये पीडीपी और BJP की सरकार बनने से पहले लिखी थी। आज क्या लिखेंगे हमें इंतज़ार रहेगा। नमस्कार। आप देख रहे थे Jan Gan Man Ki Baat. हमारी आपसे एक बार फिर इल्तिजा है कि आप YouTube पर जाएं और हमारा जो YouTube channel है The Wire news, उसको सब्सक्राइब करें और साथ में जो छोटी सी घंटी बनी हुई है उसको दबा दें, ताकि जब भी Jan Gan Man Ki Baat का नया एडिशन आए वो आप तक पहुंच जाए, जो हफ्ते में चार दफे आता है, मंगलवार, बुधवार, वीरवार और शुक्रवार।